हारर कहान्याठी खून की प्यास पाट्टू और उसके बाद वो जंगल एक बार फिर से सुमन की चीखों से गून जुटा लेकिन आज की राद सुमन की चीखों को सुनने वाला वहाँ पर कोई भी नहीं था अगर वहाँ पर कोई माजुद था तो बस हर्या जो कि आब एक भेडिये में बदल चुका था सुमन के बालों को पकड़ कर घर सीठते हो वो जंगल के बीचों बीच एक जगा पर ले जा रहा था अगली सुबा गाउं में अरे भाई पता नहीं क्या बात है अपने गाउं का हरिया किसान और उसकी पतनी सुमन दोनों का आयाब है दोनों का कोई यता पता नहीं अरे कैसी बाते कर रहे हो भाई ये कब हुआ है अरे पूरे गाउं में खबर फैली पड़ी है कल रात को दोनों खेट की तरफ जा रहे थे लेकिन लोट कर आये ही नहीं तो हो सकता है अपने खेट पर होंगे पूरा गाउं ढूंड कर आया है भाई जानते हो क्या मिला वहाँ पर अ क्या हुआ भाई? क्या मिला? बताओ हमें क्या मिला? अरे हरिया की पतनी सुमन के कपड़े पड़े हुए थे शरीर का एक-एक कपड़ा फटा हुआ जोपड़ी के बाहर पड़ा था लेकिन दोनों पती-पतनी का कोई पता ठीकाना नहीं था रे भाई लेकिन उसका जो दोस्त है ना रामु किसान उससे पता करके आते है ना अब तक तो दोनों साथ ही खेट पर जाया करते थे हाँ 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 हमें हमें उसके घर जाना चाहिए भाई चलो चलो वहाँ चलते हैं चलो वो सारे लोग रामु के घर पर पहुँचते हैं रामु अपने घर के बाहर बैट कर हुका पी रहा था आज सारे के सारे लोग टोली बना कर मेरे घर क्यों आ रहे हैं? क्या कोई मर गया क्या भाई? अरे कैसी बाते कर रहे हो? तुम्हारा सबसे अच्छा दोस्त हरिया और उसकी पत्नी गायब है और तुम यहाँ बैठ कर हुका पी जा रहे हो? रामु ने अजीब सी नजरों से उन सब गाउवालों की तरफ देखा जिसकी वज़से बुलोग एक बार के लिए डर गया है अरे गायब नहीं है मुक्ति मिल गई है उन दोनों को मुक्ति मिली है इस दुनिया में आकर हर इंसान पाप करता है और उसे उसके पापों के लिए म मुक्ति मिलना बहुत जरूरी है अरे ये कैसी बहकी बहकी बाते कर रहे हो भाई और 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 इसका चहरा अजीब सा क्यों लग रहा है लगता है दोस्के मरने का गम बैठ गया है पागल हो गया है शायद ये पागल ये बात सुनते ही रामु चीख कर जोर से चिलाते चोड़ने वाला सबको खा जाएगा याद रखना मेरी बात ए इस वो झाजाएरा रहाने की बात का बुरा मत मानिये दो दिन पहले हरिया की साथ खेट पर गए थी जब से वहां से आए है तब से ऐसी ही बाते कर रहे है बागवान जानै ऐसा क्या देख लिया उन्होंने खेत में कुछ भी बड़बड़ा आते रहती है लेकिन गाउं की लोगों ने कमला की कोई बात नहीं सुनी और वो सब वहाँ से चले गए रात अब धीरे धीरे डलने लगी थी तब याचानक किसी ने दीमी सी आवाज में रामू को पुकारा रामू आजा मैं तुमारा इंतिसार कर रहा हूं और सुनू अपनी पत्नी को साथ ले कराना नहीं तो काम अधूरा रह जाएगा या आवाज सुनते ही रामू के चेहरे पर शैतानी मस्कुराहट आ जाती है वो धीमे कद्मों से अपने घर के अंदर आता है क्या हुआ? तब यह ठीक है ना बापकी? मैं तुझे अपने साथ खेत पर ले जाने आया हूं, चल मैं तुमारे साथ कहीं नहीं जाने वाली मुन्ना गहरी नीन में सो रहा है और उसे अकिला छोड़कर मैं तुमारे साथ खेत पर नहीं आ सकती वैसे भी तुमारे उन खेतों में भगवान जाने कौन सा राक्षस घूम रहा है? मुझे तर डर लगता है रामू कुस्से में दाथ पीस्ता अपनी जोपड़ी से बाहर आ जाता है और कमला गहरी नीन में अपने बच्चे के साथ सो जाती है तब ही अजानक रात को रामू की जूपड़ी के उपर एक साया वही गाना गुन गुनाते हुए घूमने लगता है जो हर्या की मुबाइल में बचा करता था मैं मौत हुँ मौत हुँ मौत जो बसरी है चालोर जो आएगी कहीं से भी नगल जाएगी सबको मैं मौत हुँ मौत अल्मा जो लंगे नहीं किसी को यह आवाज सुनकर रामू की पतनी कमला की आँख खुलती है और वो देखती है कि उसका मुन अपनी जगह से गायब था कमला चीकते हुए बाहर दोड कराती है वहाँ पर उसने देखा कि रामू ने अपने बच्चे को जूपणी के बाहर एक बेड़ से उल्टा लटकाया हुआ था और उसका बच्चा चीक चीक कर रो रहा था वहीं दूसरी तरफ एक साया बच्चे के ठीक नीचे आग जला कर उसके चारो तरफ हैवानों की तरफ नाच रहा था छोड़ दो, छोड़ दो मेरे बच्चे को अरे क्या कर रहे हूँ तुम शर्फ नहीं आती तुम्हें अपने ही बच्चे को इस तरफ मौक के हवाले करते हुए अपना बच्चा? किसने कहा ये मेरा बच्चा है अरे ये तो उस रामू की आउलाद है इस गाउं के किसान रामू की और मेरी दुश्मनी इस गाउं के हर इनसान के साथ है क्या? कैसी बात कर रहे हो तुम? और ये ये औरत कौन है? ये मेरे बच्चे को खा जाएगी तब ही अचानक से उस सायन एक बेहत खतरनाग दिखने वाली औरत का रूप ले लिया और उसकी आँखों से आग निकल रही थी सही पैचाना तुमें? मैं तेरी बच्चे को खा जाएगी अगर तु अपनी सहवान के रामों के साथ जंगल नहीं आए तो मैं तेरे बच्चे को खा जाएगी लेकिन क्यों? आगर क्या चाहती हो तुम मुझसे मुझे जंगल क्यों ले जाना चाहती हो? और अद्बुरी तरह से ठहा के मार मार कर जोर-जोर से हसने लगी और साथ में रामों थी ये तो तुझे वहाँ चलने के बाद ही पता चलेगा ना? अगर तु नहीं आई तो थोड़ी देर में तेरा ये बच्चा आग में जलकर मर जाएगा चल जल दी नहीं, नहीं मेरे बच्चे को जोर दो तुम जहां कहोगे मैं तुम्हारे साथ चलने के लिए तयार हूँ और उसके बाद उस बच्चे को जूपड़ी में लिटा कर आगे आगे वो साया चल रहा था और उसके पीछे पीछे रहूँ अपनी पत्नी के बाल पकड़ कर उसे घसीटते हुए जंगल की तरफ ले गया जंगल में जाने के बाद कितनी खुबसूरत हो तुम आज की राद बस तुम और मैं एक दूसरे के साथ रहेंगे मुझे तुमसे बहुत डल लग रहा है तुम्हें क्या हो गया है तुम तो बिलकुल चीटते वो होगा जो हमारे बिच होना चाहिए तो आओ आओ अपने आपको मेरे हवाले कर दो कमला ने डर की वज़े से अपनी दोनों आखे कसकर बंद कर ली थी रामू ने बुरी तरह से चीख कर कमला से कहा आखे खोलो अपनी और मेरी तरफ देखो कमला ने जैसे ही अपनी आखे खोली उसने देखा कि रामू एक खतानाग खुनी हैवान में बदल चुका था कौन हो तू जाने दो मुझे क्यों चाने हो मुझसे अही जो एक आदमी एक और उतसे चाहता है मैं तुम्हारा पती रामू नहीं कल की इस जंगल का एक धेड़िया और आज की रह तुम्हारे खुल से अपनी प्यास पुछा जाओ और उसके बाद वो जंगल कमला की दर्दनाग चीखों से गुंज उठा अगले सुबा कमला के कपड़े पी जंगल में उसी तरह पाए गए जैसे की सुमन के पाए गए थे इस घटना के बाद पूरे गाउं में देह्षत का माहूल था अपने माबाब की माथ और गाउं में हो रहे इस तरह की घटनाओं की खबर सुनकर किश्शन शहर से गाउं लोटाया था अपने माबाब की बेदर्द माथ की वज़े से वो बहुत परेसान था तबी अचानक उसे अपने घर में खाट के नीचे पड़ा हुआ वो मोबाइल फोन मिला जो उसने अपने पापा हरिया को गिफ्ट किया था अरे कितने प्यार से पापा के लिए मोबाइल फोन लेकर आया था इसे एक दिन भी काम में नहीं ले पाए और अखिर कौन है जो गाउं में इस तरग की हत्याय कर रहा है क्या है इन सब के पीछे क्या है मुझे पता करना ही होगा वरना एक दिन पूरा का पूरा गाउं खाली हो जाएगा इस गाउं में एक भी जिन्दा इंसान नहीं बचेगा गाउं के लोगों की मदद करने की इरादे से किशन अपने गाउं से दूर एक दूसरे गाउं में बहुत बड़े तांत्रिक के पास मिलने के लिए गया तांत्रिक बाबा अब आप ही कुछ उपाय बता सकते हैं भगवान जाने हमारे गाउं को किसकी नजर लग गई है नजर नहीं लगी है किसी ने तुम्हारे गाउं को बद्दुआ दी है किसी सताई हुई आत्मा का प्रकोप है और अब वो पुरे गाउं में किसी को नहीं छोड़ेगी जब तक उसकी आत्मा को शान्ति नहीं मिल जाती अरे अरे लेकिन ऐसा कौन है बाबा किसकी आत्मा है और कैसे मिलेगी उसे शान्ति मौत है मौत कहीं से भी आएगी और सब को निगल जाएगी इस से बचने का सिर्फ एक ही उपाय है लेकिन उस उपाय को करना आसान नहीं होगा जो भी उस उपाय को करने की कोशिश करेगा उसकी जान जा सकती है बले ही मेरी जान चली जाए लेकिन मैं अपने गाओं के लोगों की जान बचाने की पूरी कोशिश करूँगा बाबा तो ठीक है फिर अगली अमावस की रात जैसा मैं कहता हूँ वैसा ही करना अमावस की रात तांत्रिक के बताया नुसार किशन अपने साथ के रोसिन लेकर जंगल की तरफ चल पड़ा उसके हाथ में देवी के मंदिर का सिंदूर भी था किशन जंगल के बीचों बीच पहुँचा ये देखकर उसके आँखे फटी की फटी रह गई वहाँ एक उबलते पानी का तालाब था और कई लोगों की लाश लटक रही थी किशन की माबाप की लाश भी पही थी माँ बापू क्या हो गया ये क्या हो गया तभी वहाँ पर एक औरत और आदमी आते हैं उन्हें देखकर किशन चौग जाता है गोपाल काका आप, आपकी तो पांच साल पहले मौत हो गई थी और निर्मला काकी आप आप मौत तो हो गई थी लेकिन तुम ये नहीं जानते कि हमारी मौत कैसे हुई थी क्या कहना चाहते हैं आप कुछ नहीं बस ये जान लो कि अब इस गाउं में कोई जिन्दा नहीं बचेगा लेकिन क्यों काकी क्योंकि पांच साल पहले इन गाउंवालों ने मुझे डायन बता कर पत्थर मार मार के मार डाला मेरी कोई गल्दी नहीं थी गाउं का एक बच्चा क्या लापता हुआ सारा इल्जाम मेरी पत्नी पे डाल दिया और जब मैंने निर्मला की जान बचाने की कोशिश की तो मुझे भी मार डाला आपके साथ ये बहुत गल्द हुआ काका काकी लेकिन आप जो कर रहे हैं वो भी सही नहीं है न तुम यहां से चले जाओ औरना तुम भी नहीं बचोगे हमारी आत्मा पिछले पांच साल से मुक्ति के लिए भटक रही है चले जाओं यहां से मौका देखकर किशन सिंदूर उन दोनों के उपर डाल देता है उनका शरेर जलने लगता है और वो भयानक तरीके से चिलाने लगते हैं अगले ही पल किशन उनके उपर कैरोसिंड डाल देता है और वो दोनों जल जाते हैं किशन अपने माबाप और दूसरी लाशों का अंतिम संसकार करवाता है और अपने गर लॉट आता है लेकिन वो अभी भी इस बात से अंजान है कि मोबाइल अभी भी बज रहा था कि मोबाइल अभी भी इस बात से अंजान है